Hi eleventh, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं तबिता और गाइस आज के इस वीडियो में हम लोग weighted mean का टॉपिक समझेंगे जो कि arithmetic mean चैप्टर से है और बहुत ही ज़्यादा सिंपल और आसान छोटा सा टॉपिक है गाइस। अगर आप लोगों ने पहले कभी नहीं किया तो ऑफ कोर्स ये लगेगा कि नया नया है, बट ये इतना ईजी है कि आप वन टाइम में ही इसे समझ जाओगे। तो गाइस सबसे पहले स्टार्ट करते हैं weighted mean. Weighted mean अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो तो गाइस सबसे पहले सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें ताकि आपको और educational वीडियोस मिल सके। इसके लिए बेल आइकन को भी प्रेस करना ज़रूरी है। और गाइस आप अपने डाउट, जो भी छोटे छोटे डाउट्स हैं, आप मेरे से youtube पर या फिर इंस्टाग्राम पर मैसेज करके पूछ सकते हो। मेरी आईडी है Tabitamassey. अब स्टार्ट करते हैं गाइस। सबसे पहले weighted mean का फॉर्मूला क्या होता है? बहुत आसान सा फॉर्मूला है। जो हमारा मीन डिस्क्रीट सीरीज का फॉर्मूला होता है वही हमारा weighted mean का होता है। मीन का साइन हमें पता है, एक्स के ऊपर हम अपना बार लगा देते हैं और यहाँ हम लगाएंगे डब्ल्यू। कि weighted mean बोले तो summation W X divided by summation W, जिसमें डब्ल्यू हमारा वेट है, एक्स हमारी सीरीज है। तो जैसे कि हम लोग अपनी डिस्क्रीट सीरीज में एस और एफ लेते थे फ्रिक्वेंसी, और एक्स क्या होता था हमारा, जो भी हमारा वेरिएबल है वो होता था। तो उसी तरीके से सेम फॉर्मूला डिस्क्रीट सीरीज वाला यहाँ भी यूज होता है। वहां पर हम लोग समेशन क्या करते थे, एफ एक्स करते थे, समेशन एफ करते थे। यहाँ पे समेशन फ्रिक्वेंसी नहीं है तो डब्ल्यू है, W X summation W, W बोले तो वेट। अब इसको एक एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं गाइस। जैसे वर्कर्स दे रखे हैं हमें, मेन, वुमेन, चिल्ड्रन, और उनकी वेजेस दे रखी है आठ रुपये, छः रुपये, चार रुपये, ठीक है। And the number of workers दे रखे हैं। तो उन्होंने हमें क्वेश्चन में कैसे पता चलेगा ये weighted mean का क्वेश्चन है, तो वो क्वेश्चन में बोलेंगे find out the weighted mean, ठीक है। तो आपको इसे एक्स लेना है, जो नंबर ऑफ वर्कर्स है ये आपका वेट होगा, और आपको क्या करना है, सिंपली डब्ल्यू एक्स निकालना है। कैसे निकलेगा, मल्टीप्लाई करके। एट फाइव ज़ा forty, four hundred, three hundred and two hundred. अगर इसका समेशन करें नाइन हंड्रेड आ गया, और नंबर ऑफ वर्कर्स का अगर समेशन करें वन फिफ्टी आ गया। सिंपल था। अब हम लोगों को अपना फॉर्मूला लगाना है weighted mean का। W X summation W X कितना आ रहा है हमारा, नाइन हंड्रेड आ रहा है, और समेशन डब्ल्यू कितना आ रहा है हमारा, वन फिफ्टी आ रहा है, जो कि कट जाएगा तो हमारा weighted mean आ जाएगा सिक्स। सो weighted mean एक बहुत इजी टॉपिक है, कंसेप्ट बहुत आसान है। समटाइम्स आपको ये क्वेश्चन दो सीरीज़ का भी दे के बोलेंगे, दोनों सीरीज़ का आपको weighted mean निकालना है और उसमें आपको जस्टिफाई करना होगा। तो बहुत इजी सा कंसेप्ट है गाइज, आई होप आपको समझ आया होगा। और अगर कोई भी एक ऐसा एग्जाम्पल है जो आपको नहीं समझ आ रहा, नहीं करना आ रहा, तो आप मेरे से इंस्टाग्राम पर उसकी पिक शेयर कर सकते हो ताकि उस पर भी वीडियो बन सके। और ये एक छोटा सा टॉपिक था जो मुझे लगा था कि कराना ज़रूरी है, इसलिए आज मैंने कराया, ठीक है। और बस ठीक है, थैंक यू, बाय। <laughs>